Hello student, good evening. आज का जो प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और UPSC में ये प्रश्न अवश्य पूछा जाएगा, बल्कि कहा जाए ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करें हम लोग। अब सोचो क्वेश्चन क्या है, भारत में राजकोषीय हस्तांतरण तंत्र के प्रावधान का उल्लेख करते हुए चर्चा करें कि भारत में किस प्रकार से राजकोषीय केंद्रीकरण बढ़ रहा है, इस राजकोषीय केंद्रीकरण से उत्पन्न चुनौतियों पर प्रकाश डालें। अब सोचो आप, प्रश्न के तीन पार्ट हैं। पहला पार्ट यह है, राजकोषीय हस्तांतरण तंत्र का प्रावधान क्या है, प्रश्न का पहला पार्ट। सेकेंड पार्ट क्या है, राजकोषीय केंद्रीकरण बढ़ा किस आधार पे। और क्वेश्चन का थर्ड पार्ट यह है कि चुनौतियों पर प्रकाश डालें। यही प्रश्न है। अब इस प्रश्न को देखो आप, हम सबसे पहले इंट्रोडक्शन की बात करेंगे, पर हमारा जो इंट्रोडक्शन होगा सीधे हम उस पर आ जाएंगे। राजकोषीय हस्तांतरण का प्रावधान क्या है, हम इसकी चर्चा करेंगे। अब देखो आंसर, सहकारी संघवाद के लिए राजकोषीय हस्तांतरण के संबंध में फर्स्ट पैरा, संघवाद के लिए राजकोषीय हस्तांतरण के संबंध में संबंध में अनुच्छेद 280 के तहत वित्त आयोग वित्त आयोग तथा अनुच्छेद 275 के तहत सहायता अनुदान के प्रावधान के साथ जितनी भी केंद्रीय योजनाएं हैं, केंद्र प्रायोजित योजनाओं एवं केंद्र प्रायोजित योजना के लिए वित्तीय हस्तांतरण का प्रावधान भी है।
अच्छा, प्रश्न ये है कि भारत में राजकोषीय हस्तांतरण तंत्र का प्रावधान क्या है। इतनी बातें सहकारी संघवाद के लिए राजकोषीय हस्तांतरण के संबंध में अनुच्छेद 280 के तहत वित्त आयोग, अनुच्छेद 275 के तहत सहायता अनुदान के प्रावधान के साथ केंद्र प्रायोजित योजनाओं के लिए वित्तीय हस्तांतरण का प्रावधान भी है। ये बातें हमारे इंट्रोडक्शन में आ जाएंगी, लेकिन प्रश्न ये है राजकोषीय हस्तांतरण की बात करें। अब आएंगे सीधे हम सेकेंड पैरे में। हम जब सेकेंड पैरे में आएंगे तो लिखेंगे, किंतु दक्षिण के राज्यों ने राजकोषीय केंद्रीकरण केंद्रीकरण का आरोप लगाया है। आरोप लगाया है जो राजकोषीय संघवाद की भावना के विपरीत है। कि के विरुद्ध है। इस राजकोषीय केंद्रीकरण के आधार निम्नलिखित हैं। अब आधार क्या है, हम किस आधार पर कह सकते हैं कि भारत में राजकोषीय केंद्रीकरण बढ़ता जा रहा है, हम किस आधार पर कह सकते हैं? तो हमारा जो पहला आधार ये देखो आप, राज्यों को वित्तीय हस्तांतरण में कमी। फर्स्ट, राज्यों को वित्तीय हस्तांतरण में कमी, जैसे सकल कर राजस्व में राज्यों की हिस्सेदारी, सकल कर राजस्व में राज्यों की हिस्सेदारी दो हज़ार पंद्रह सोलह में पैंतीस प्रतिशत से गिरकर दो हज़ार तेईस चौबीस में तीस प्रतिशत हो गया है। अब सोचो, हम किस आधार पर कह सकते हैं कि भारत में राजकोषीय केंद्रीकरण बढ़ रहा है? तो पहला आधार क्या है? राज्यों को वित्तीय हस्तांतरण में कमी, जैसे सकल कर राजस्व में राज्यों की हिस्सेदारी पंद्रह सोलह में पैंतीस प्रतिशत से गिरकर तेईस चौबीस में तीस प्रतिशत हो गया है। पहला पॉइंट। नंबर दो, केंद्र सरकार और राज्य सरकार के राजस्व के बीच असंगत वृद्धि। नंबर बी, केंद्र सरकार और राज्य सरकार के राजस्व के बीच असंगत वृद्धि। के बीच असंगत वृद्धि। जैसे पंद्रह सोलह से तेईस चौबीस तक केंद्र सरकार के राजस्व में 2.3 गुना वृद्धि, जबकि राज्यों की जो हिस्सेदारी है ये कहा जाए जैसे दो हज़ार पंद्रह सोलह से दो हज़ार तेईस चौबीस तक तक केंद्र सरकार के कर राजस्व में जबकि राज्यों के कर राजस्व में केवल दो गुना वृद्धि। हमेशा ध्यान दो इस बात को, केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार के राजस्व के बीच असंगत वृद्धि, जैसे पंद्रह सोलह से तेईस चौबीस तक केंद्र सरकार के कर राजस्व में 2.3 गुना वृद्धि, जबकि राज्यों के कर राजस्व में केवल दो गुना वृद्धि हुई। तीसरी बात यह कहा जाए, राज्यों को सहायता अनुदान में कमी, सहायता अनुदान में कमी की बात करें। अगला पॉइंट देखो जरा, गैर हस्तांतरण उपकर और अधिभार की हिस्सेदारी में वृद्धि। गैर हस्तांतरणीय उपकर एवं अधिभार की हिस्सेदारी में वृद्धि, जैसे पंद्रह सोलह में, हमेशा ध्यान दो, जैसे पंद्रह सोलह में था 5.9 से बढ़कर तेईस चौबीस में 10.8 हो गया है। अब एक चीज देखो आप, दक्षिण के राज्यों का कहना है कि ऐसे कर जिसमें से राज्यों को देना नहीं पड़ता उसे कहा जाता है गैर हस्तांतरणीय सेस उपकर और अधिभार सरचार्ज की हिस्सेदारी में वृद्धि, जैसे पंद्रह सोलह में 5.9 से बढ़कर तेईस चौबीस में 10.8% हो गया है। ये आधार है। अगला देखा जाए, नंबर ई की बात करें हम लोग, सार्वजनिक व्यय का केंद्रीकरण, सार्वजनिक व्यय का केंद्रीकरण। जैसे बात करें तेईस चौबीस में केंद्र प्रायोजित योजनाओं के लिए 2024 में केंद्र प्रायोजित योजनाओं के लिए यह कहा जाए लगभग 20 लाख करोड़ रुपए के संयुक्त आवंटन में से लगभग 4 लाख करोड़ रुपए में से संयुक्त आवंटन में से राज्यों को केवल 4.25 लाख करोड़ रुपए दिए गए। अब सोचो, ये राजकोषीय केंद्रीकरण का आधार है या मतलब सार्वजनिक व्यय का केंद्रीकरण। जैसे 23-24 में केंद्र प्रायोजित योजनाओं के लिए लगभग 19.4 लाख करोड़ रुपए संयुक्त आवंटन में इस राज्यों को केवल 4.25 लाख करोड़ रुपए दिए गए। हमेशा अगले चीज, जीएसटी के कार्यान्वयन के कारण, नंबर एफ, जीएसटी के कार्यान्वयन के कारण राज्यों के कराधान स्वायत्तता का क्षरण, के स्वायत्तता कराधान का क्षरण, जिस राज्यों के लिए वैट को जीएसटी में शामिल कर देना, के लिए वैट को जीएसटी में शामिल करना। अंत में देखा जाए जीएसटी कार्यान्वयन के कारण राज्यों को होने वाले राजस्व नुकसान के मुआवजे को, नंबर जी, कार्यान्वयन के कारण कहा जाए राज्यों को होने वाले राजस्व नुकसान के मुआवजे को राजस्व नुकसान।
के मुआवजे को ठीक से संबोधित नहीं किया गया, संबोधित नहीं किया गया, जैसे जीएसटी क्षतिपूर्ति उपकर को बंद करना। अब सोचो आप, यह आधार है जिसके आधार पर कहा जा सकता है कि भारत में राजकोषीय केंद्रीकरण लगातार बढ़ता जा रहा है। अब इसे देखो आप, मैंने सेकंड पैरा, किंतु दक्षिण के राज्यों ने राजकोषीय केंद्रीकरण का आरोप लगाया है जो राजकोषीय संघवाद की भावना के विरुद्ध है। इस राजकोषीय केंद्रीकरण का आधार क्या है? आधार नंबर ए, राज्यों को वित्तीय हस्तांतरण में कमी। तो किस आधार पर कह सकते हैं कि वित्तीय हस्तांतरण में कमी है? तो ये एग्जाम्पल है कि सकल कर राजस्व में राज्यों की हिस्सेदारी 2015-16 में 35% से गिरकर 23-24 में 30% हो गया है। पहली बात। नंबर बी, केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार के राजस्व के बीच असंगत वृद्धि, जैसे 15-16 से 23-24 तक केंद्र सरकार के कर राजस्व में 2.3 गुना वृद्धि, जबकि राज्यों के कर राजस्व में केवल 2 गुना वृद्धि हुई। तीसरी बात, राज्यों को सहायता अनुदान में कमी। और एक सबसे बड़ा इशू तो यह है, गैर हस्तांतरण उपकर अधिभार की हिस्सेदारी में वृद्धि, और जब उपकर शेष अधिभार सरचार्ज में कंटिन्यूअस वृद्धि होगी तो राज्यों के पास राजस्व की कमी होती चली जाएगी। अंत में देखा जाए सार्वजनिक व्यय का केंद्रीकरण 23-24 में केंद्र प्रायोजित योजनाओं के लिए लगभग 19 लाख करोड़ रुपए आवंटन, किंतु राज्यों को हिस्सा केवल गया 4 लाख के आसपास, 4.25 लाख करोड़ रुपए गया। अगला, जीएसटी के कार्यान्वयन के कारण राज्यों के स्वायत्तता कराधान का क्षरण हो रहा है। अंत में देखा जाए कि क्षतिपूर्ति का प्रावधान नहीं, या जीएसटी क्षतिपूर्ति उपकर को बंद कर दिया गया। अब नुकसान क्या है? क्योंकि प्रश्न यही है, प्रश्न ये है, इस राजकोषीय केंद्रीकरण पर चुनौतियों पर प्रकाश डालें तो सीधे हम आएंगे सीधे थर्ड पैरे में। इस राजकोषीय केंद्रीकरण अनेक चुनौतियाँ उत्पन्न, जैसे, अब जैसे की बात करेंगे, नंबर वन, पहली बात, राज्यों के बजट पर दबाव। नंबर वन, राज्यों की बजट पर दबाव। अब बजट पर दबाव की जब बात करेंगे अतः राज्य सरकार को स्थानांतरण अनुदान में कमी, एक सेकेंड, अब सोचो आप, राज्यों के बजट पर दबाव अर्थात राज्य सरकार को हस्तांतरण अनुदान में कमी ने, अर्थात राज्य सरकार को हस्तांतरण एवं अनुदान में कमी ने सार्वजनिक सेवाओं को विस्तारित करने को की क्षमता को प्रभावित किया है। अब सोचो आप, क्या चुनौती, पहली चुनौती तो यह है कि राज्यों के बजट पर दबाव बहुत ज्यादा बढ़ गया है और राज्य सार्वजनिक सेवाओं का विस्तार नहीं कर पा रहे हैं। एक बहुत बड़ी चुनौती है राज्यों के समक्ष। दूसरा, सार्वजनिक वित्त में अंतरराज्य असमानता में वृद्धि। नंबर दो, वित्त में अंतरराज्य असमानता में वृद्धि, अंतर राज्य असमानता में वृद्धि, क्योंकि कम अमीर राज्यों को, कम अमीर या गरीब राज्यों को केंद्र प्रायोजित योजनाओं के क्रियान्वयन के लिए, क्योंकि कम अमीर राज्यों को केंद्र प्रायोजित योजनाओं के क्रियान्वयन के लिए केंद्र सरकार से समान योगदान प्राप्त करने के लिए प्राप्त करने के लिए अधिक उधार लेना पड़ता है हमेशा। मतलब सार्वजनिक वित्त में अंतर, इंटर स्टेट अनइक्वलिटी में वृद्धि, क्योंकि जो कम अमीर राज्यों को केंद्र प्रायोजित योजनाओं के क्रियान्वयन के लिए केंद्र सरकार से योगदान प्राप्त करने के लिए अधिक उधार लेना पड़ता है। तो गवर्नमेंट की अनेक ऐसी योजनाएं हैं जिसमें फिफ्टी फिफ्टी केंद्र सरकार पचास प्रतिशत देती है और राज्यों को पचास प्रतिशत देना पड़ता है। पर राज्य देने में असमर्थ हो जाए तो राज्य उस योजना का लाभ नहीं उठा पाता। नंबर तीन, संसाधन आवंटन में संभावित पूर्वाग्रह। संसाधन आवंटन में संभावित पूर्वाग्रह की बात करें, जैसे केंद्रीय क्षेत्र की योजनाओं की पूरी फंडिंग ने केंद्रीय क्षेत्र की योजनाओं की पूरी फंडिंग ने पूरी फंडिंग ने राज्यों के बीच असमान व्यवहार की चिंताओं को बढ़ा दिया है। असमान व्यवहार। अगली चीज बात करें, राजकोषीय संघवाद के सिद्धांतों पर आघात। नंबर चार, अब इसे देखो आप, संसाधन आवंटन में संभावित पूर्वाग्रह, जैसे केंद्रीय क्षेत्र की योजनाओं की पूरी फंडिंग ने राज्यों के बीच असमान व्यवहार की चिंताओं को बढ़ा दिया है। अगला, राजकोषीय संघवाद के सिद्धांतों पर आघात। राजकोषीय संघवाद के सिद्धांतों पर आघात, ये चैलेंजेस है। अगला, राजकोषीय समेकन एवं पुनर्वितरण असंतुलन के कारण राजकोषीय समेकन एवं वितरण असंतुलन के कारण दक्षिण के राज्यों में क्षेत्रवाद, क्षेत्रवाद की भावना में वृद्धि। हम वृद्धि की बात करें, हमेशा ध्यान दो, क्यों? क्योंकि जीएसटीकरण कर राजस्व का बड़ा नुकसान हुआ है, क्योंकि कर राजस्व का नुकसान। ये पॉइंट कि क्या क्या चैलेंजेस है, ये सारी बातें करने के बाद हम निष्कर्ष की बात करेंगे। अतः ये कहा जाए सहकारी संघवाद को मजबूत करने के लिए क्या चाहिए कि राज्यों को कहा जाए सोलहवें वित्त आयोग में क्या करना चाहिए? राज्यों की कहा जाए भागीदारी, हिस्सेदारी बढ़ाने के साथ निष्कर्ष की जब बात करेंगे और निष्कर्ष में आता सहकारी संघवाद को मजबूत करने के लिए सोलहवें वित्त आयोग राज्यों की हिस्सेदारी बढ़ाने के साथ जीएसटी क्रियान्वयन से संबंधित उत्पन्न चिंताओं का समाधान जरूरी है। ये बातें आपके निष्कर्ष में आ जाएगी। प्रश्न देखो क्या पूछ रहा है ये, ये आपका निष्कर्ष आ गया। प्रश्न ये पूछ रहा है, ये प्रश्न ये है, राजकोषीय हस्तांतरण तंत्र के प्रावधान का उल्लेख करते हुए चर्चा करें कि भारत में किस प्रकार से राजकोषीय केंद्रीकरण बढ़ रहा है, इस राजकोषीय केंद्रीकरण से उत्पन्न चुनौतियों पर प्रकाश डालें। और ये बात आपने ये बता दिया क्या प्रावधान है, केंद्रीकरण क्यों बढ़ रहा है, केंद्रीकरण का आधार क्या है। उसके बाद आपने ये बता दिया क्या क्या चैलेंजेस है, आपने चैलेंजेस की बात कर दी, आपने अंत में निष्कर्ष की बात कर दी, आंसर क्लोज। लेकिन ये तो कंटेंट है आपके पास, इसी कंटेंट से संबंधित और कितने तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। जैसे एक सिंपल क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है, एक सिंपल क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है, किस आधार पर कहा जा सकता है कि राजकोषीय केंद्रीकरण में वृद्धि हो रही है?
किस आधार पर कहा जा सकता है कि राजकोषीय केंद्रीकरण में वृद्धि हो रही है? अरे बात है, आपसे सिंपल क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है किस आधार पर यदि स्टेट UPSC 150 शब्दों में पूछेगा, 150 शब्दों में केवल इतना क्वेश्चन पूछेगा। अरे बात है, अब आपका इंट्रोडक्शन चेंज हो जाएगा। ये प्रश्न ये पूछा गया तो इंट्रोडक्शन आपका चेंज हो जाएगा। और इंट्रोडक्शन क्या चलेगा, सीधे हम उठाएंगे दक्षिण के राज्यों से। अरे बात है कि दक्षिण के राज्यों ने वित्तीय हस्तांतरण पर भेदभाव का आरोप लगाते हुए राजकोषीय केंद्रीकरण के संबंध में मुद्दा उठाया है। यह आपका इंट्रोडक्शन हो जाएगा। क्लियर? या हम ये कहेंगे कि 2024 के अंतरिम बजट, अंतरिम बजट के पश्चात दक्षिण के कुछ नेताओं ने राजकोषीय केंद्रीकरण का मुद्दा उठाया। इस तरह भी बातें लिखी जा सकती है, इंट्रोडक्शन लिखा जा सकता है। ये लिखने के बाद आगे आओगे किस आधार पर कहा जा सकता है कि राजकोषीय केंद्रीकरण, तो बस केवल आपको आधार बता देना है। आधार बताने के बाद आप इंट्रोडक्शन बता दो, निष्कर्ष बताओ, और निष्कर्ष में आप सुझाव की बात, तो दो ही बातें करोगे आप। पंद्रहवें वित्त आयोग ने क्या कहा, 41%, सोलहवें में क्या करो उसको बढ़ा दो आप। और दूसरी बात, जीएसटी के क्रियान्वयन से जो उत्पन्न चिंताएं हैं उनका समाधान होना चाहिए, उसे संबोधित किया जाना चाहिए। प्रश्न ये पूछेगा। इसी प्रश्न को UPSC कैसे घुमाएगा, राजकोषीय केंद्रीकरण आधार एवं प्रभाव का संक्षिप्त वर्णन करते हुए वर्णन करते हुए इसके समाधान के लिए उपयुक्त उपाय बताएं। प्रश्न को थोड़ा सा आसान बनाएगा। आधार क्या है, प्रभाव, दोनों पूछ दिया UPSC ने। पीपीएससी में क्या पूछेगा, थोड़ा सा बीपीएससी में और थोड़ा सा क्वेश्चन को ट्विस्ट करेगा और क्या पूछेगा कि जिस तरह क्वेश्चन अब पूछ रहा है बीपीएससी, बिहार PCS अब जिस तरह क्वेश्चन पूछ रहा है, बड़ा अच्छा प्रश्न बना रहा है बिहार PCS. अब प्रश्न को कैसे पूछेगा वो, राजकोषीय केंद्रीकरण, केंद्रीकरण के आधार को स्पष्ट करें तथा बिहार पर पड़ने वाले प्रभावों का विश्लेषण करें, पड़ने वाले प्रभावों का विश्लेषण करें। अरे बात है, थोड़ा सा प्रश्न को इस तरह ट्विस्ट कर सकता है ये कि राजकोषीय केंद्रीकरण के आधार को स्पष्ट करें तथा बिहार पर पड़ने वाले प्रभावों का विश्लेषण करें, या हो सकता है आपसे अगला क्वेश्चन क्षेत्रवाद से जोड़ दे, क्षेत्रवाद से जोड़े। किस आधार पर कहा जा सकता है कि राजकोषीय केंद्रीकरण राजकोषीय संघवाद पर आघात करता है? जैसे किस आधार पर कहा जा सकता है कि राजकोषीय केंद्रीकरण राजकोषीय संघवाद पर चोट करता है? सिंपल क्वेश्चन UPSC आपसे घुमा सकता है। ओके, पर मैं चाहता हूं आप सभी लोग लाइक जरूर करो, शेयर भी करो आप लोग, Subscribe भी करो आप लोग, और आपके जो भी दोस्त उनको बताओ कि आंसर कैसे लिखा जाता है। आप लाख पढ़ लो, लिखना नहीं आया तो सिलेक्शन का कोई मतलब नहीं है, सिलेक्शन से भूल ही जाओ। लिखना आ गया तो सिलेक्शन रुकेगा नहीं। जैसे बार बार कहा तो लिखना सीखो, क्योंकि हिंदी माध्यम में कंटेंट की बहुत बड़ी कमी है। इन प्रश्नों के माध्यम से आपको बेहतरीन में कंटेंट दे रहा हूं, आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगा। Okay, good night.